जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, नमस्कार। तो प्यारे बच्चों, second round all India counselling का पूरा शेड्यूल आ गया है। यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों कि 16 सितंबर तक आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। चॉइस फिलिंग बच्चों 16 सितंबर तक होगी। प्रोसेस ऑफ सीट अलॉटमेंट 17-18 को है, रिजल्ट आपका 19 को आ जाएगा और रिपोर्टिंग टाइम बच्चों 20 और 27 सितंबर को है और वेरिफिकेशन बच्चों 28 से 30 तक आपका हो जाएगा। तो इस तरह से वेरिफिकेशन के लिए तीन दिन का टाइम है, रिपोर्टिंग के लिए आठ दिन का टाइम है, रिजल्ट के लिए एक दिन का टाइम है और प्रोसेस ऑफ सीट अलॉटमेंट दो दिन में हो जाएगा। चॉइस फिलिंग लॉकिंग के लिए ग्यारह दिन का टाइम है और रजिस्ट्रेशन बच्चों चार दिन। कितने समय तक कर सकते हैं बच्चों, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, इसको देख लेंगे। एक बच्चों और इंपॉर्टेंट बात है कि जो फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे हैं ये 16 तारीख तक अपना सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। तो जो बच्चे ऑल इंडिया राउंड टू के लिए वन में रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे वो टू में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों इनकी रजिस्ट्रेशन की डेट 16 सितंबर तक है। एक और इंपॉर्टेंट है बात है बच्चों, कहाँ कहाँ कितनी सीटें बढ़ी हैं और कितनी सीटें ऐड हुई हैं, ये पूरा डिटेल बच्चों यहाँ पर दिया। ए आई क्यू सीट कहाँ कहाँ कितनी खाली है ऑल इंडिया की। और यहाँ पर आप देख सकते हैं राजस्थान में, तेलंगाना में और उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सीटें बढ़ी हैं बच्चों। तो ये भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देते हैं। अब बच्चों हम लोग कट ऑफ की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि इतनी सारी सीटें अभी खाली हैं और साथ में बच्चों बहुत सारे बच्चे ऑल इंडिया सीट को रिजाइन भी करेंगे क्योंकि उनको स्टेट में उनका अपना कॉलेज मिल रहा है। खासतौर से उत्तर प्रदेश और राजस्थान में जहां पर सीटें बहुत ज़्यादा बढ़ी हैं वहां के बच्चे निश्चित रूप से ऑल इंडिया की सीट छोड़ेंगे, अपने स्टेट में लेंगे, तो ऑल इंडिया के कट ऑफ पे इसका फर्क जरूर पड़ेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों अभी ये सेकेंड राउंड है, फिर third round, stray vacancy round. आप बिल्कुल निराश परेशान मत होइए, सीटें बढ़ रही हैं, आपने बहुत मेहनत की है और आपको कॉलेज मिलने की संभावना है। अंत में बच्चों उन सारे प्यारे बच्चों के लिए जिनको किसी वजह से कॉलेज नहीं मिल पा रहा है, NEET 2025 में टीम newlight पूरी दमखम से और ज़्यादा अनुभव के साथ लगेगी और आपके टेस्ट इतने अच्छे कराए कराए जाएंगे कि NEET 2025 का मार्ग आपका प्रशस्त होना चाहिए। थैंक यू सो मच बच्चों फॉर वाचिंग द वीडियो. आपने चैनल को लाइक किया, सब्सक्राइब किया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आगे आपको इस चैनल पे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, चाहे काउंसलिंग से रिलेटेड हो और चाहे NEET 2025 के लिए हो। थैंक यू सो मच बच्चों। जय हिंद, जय Bharat, wish you all the best.